हे दोस्तों मैं आपका सौगत कता हूँ टॉप रिपोर्टर में आज मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ अपने पॉइंट ओव यूज शेर करना चाह रहा हूँ मदरास हाई कोट ने जो ओर्डर दिया है CBSU को 196 मार्क्स बोनस देने के लिए वो गलत है या सही है जैसे कि आप सभी को पता है कि मदरास हाई कोट ने CBSU को ओर्डर दिया है कि उन सभी स्टूडेंट को 196 मार्क्स बोनस में दिया जाएगा जिनोंने तमील लैंग्वेज में एक्जाम दिया था क्यूंकि जो कोशिंस जो आये थे उसमें 49 कोशिंट जो थे उसके ट्रांसलेक्शन गलत है जिस वज़े से स्टूडेंट को कोशिंट समझने में मुझकी लिए आई और वो एंसर नहीं दे पाए इसलिए वो सभी स्टूडेंट को 196 मार्क्स बोनस में दिया जाएगा तो आपको मैं समझानी कोशिश करना चाता हूँ कि वो जो आडर है वो गलत है सबसे पहले बात यह है कि CBC के जो रूल है नीट एक्जाम से पहले जो रूल दिया जाते है उसमें ऐसा दिया गया है कि जो ट्रांसलेशन में जो एंबिग्यूटी हो एंबिग्यूटी का मतलब जो ट्रांसलेशन किया गया है उसके मिनिंग थोड़ा सा अलग हो रहा हो तो इस कंडिशन में जो इंग्लिश का वर्जन होता है उसके बाजू में वही फाइनल होगा इस पर मदरसाई कोट का कहना है कि जो ट्रांसलेशन हुआ है वो एंबिग्यूटी नहीं पूरी की पूरी एरर है यानि कि जो ट्रांसलेशन हुआ है वो पूरा गलत है जिस वज़े से उन सभी स्टूडेशन को 196 marks bonus में दिया जाए इस पर मैं आपको बताता हूँ कि CBC Supreme Court अप्रोच कर क्या कह सकती है CBC Supreme Court अप्रोच कर वो कह सकती है कि यह जो कोशन के ट्रांसलेशन में जो MBQT आय थी जिसे कोशन के ट्रांसलेशन से कोशन का मतलब ही चीज हो गया था उस situation में उसके बगल में जो English का कोशन होता है उसे student prefer कर सकते हैं क्योंकि कोशन जो बनता है वो पहले English में होता है उसके बाद ही उसका translation होता है translation कभी कभी perfect नहीं होता तो इस वज़ा से उन सभी student को English language को prefer करना चाहिए था ऐसा CBC के rule book में भी दिया गया है अब ऐसा है कि Tamil लाड़ो को student को English नहीं आता ये बात हम मानी नहीं सकते क्योंकि almost सभी student को English आता ही होगा क्योंकि Tamil लाड़ो में काफी लोग English का use करते हैं तो ये था main point जो CBC Supreme Court के सामने ही रख सकती है दूसरी बात जो मैं आप लोगों के साथ share करना चाहता हूँ वो ये है कि Tamil लाड़ो के topper के कितने marks आए तो मैं आपको बता दो कि Tamil लाड़ो के topper के 676 marks आए थे Tamil लाड़ो के topper ने भी Tamil में paper दिया था फिर भी उसके 670 marks आए कैसे तो इसका मतलब ये था कि जो Tamil लाड़ो के topper था उसे समझ में आ गया था कि Tamil में जो question का meaning आया है इसलिए उसने English का paper prefer किया था क्योंकि अगर 49 question गलत है जैसे कि मदरा साइ कोट कह रही है और उस student को समझ नहीं आ रहा है तो जो topper है जिसके 676 marks आए हैं और यही नहीं वो सारे student जिसके भी 600 plus marks आए हैं वो सभी ने वो question कैसे अटेंड किया यह थी दूसरी बात जो मैं आप लोगों के सामने कह रहा हूँ यह मेरी राय थी इसके बारे मैं आप क्या सोचते हैं आप नीचे comment करके बता सकते हैं मेरा ऐसा मानना है और यह मेरी राय है यह सही भी हो सकती है और गलत भी आपको यह वीडियो कैसे लगा हमें comment कर बता सकते हैं यह वीडियो आप अपने friends के साथ भी share कर सकते हैं ऐसा है यह वीडियो और भी पाने के लिए हमारे चैनल को subscribe करिए और notification के लिए bell icon को दबाना ना भूलिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलता रहे धन्यवाद